Cryptocurrency legally हमारे देश में allowed नहीं है, legally नहीं है, लेकिन digital currency और digital banking इस budget में start किया है और इसलिए इसके उपर digital banking और digital currency के उपर Reserve Bank of India का governance रहेगा, क्रिप्ट को माद्यम से जिनको लाब मिला है, जिनके पास asset तयार हुए है, उनके उपर 30% tax लगा जाएगा, यह budget में है, तो वो वैसा हो जाएगा